Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UGC NET paper one ICT unit के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कन्वर्जन के बारे में। कन्वर्जन किसका? Binary to Decimal या फिर Decimal to Binary. यानी अगर हमें कोई Binary संख्या दी हुई है तो हम उसको Decimal में कैसे कन्वर्ट करते हैं, या फिर क्वेश्चन में Decimal कोई नंबर दिया हुआ है और हमें उसको Binary नंबर में कन्वर्ट करना है तो वो हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इस टॉपिक से लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हर साल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। 2011, 2012, 14, 15, 2021, हर साल इससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इसलिए इस टॉपिक को करना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आप लोगों को ये टॉपिक पहले से आता है तो आज आपका रिवीजन हो जाएगा, और अगर आपको ये टॉपिक नया है, आप लोगों के लिए नहीं पढ़ा है, तो इस वीडियो के देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आज आपका ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होने वाला है और बिल्कुल खेल खेल में आप चुटकियों में इसका आंसर निकाल लोगे, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगी कि अगर आपको भी Logical Reasoning के कुछ टफ टॉपिक्स जैसे कि mode and figure, square of opposition, types of definition या फिर फॉर्मल Informal Fallacies, इनसे डर लगता है तो मैंने इस चैनल पर बहुत ही आसान शब्दों में आपकी रियल लाइफ से कनेक्ट करते हुए बहुत ही सिंपल वे में चीज़ों को समझाया है Logical Reasoning को, इन टॉपिक्स को। तो आप प्लीज़ जाकर देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगी और मैंने प्लेलिस्ट भी बना दी है, तो आप लोग जाकर चेक कर सकते हो, ताकि एग्ज़ाम से पहले अगर आपने टॉपिक्स नहीं किए हैं तो एग्ज़ाम से पहले आपके ये टॉपिक्स अच्छे से कवर हो जाएं। बस आपका पेपर अच्छा होना चाहिए, ठीक है। ऐसा ना हो कि इन टॉपिक्स की वजह से आपका पेपर दो नंबर से या तीन नंबर से या चार नंबर से रह जाए, क्योंकि netexam में मार्क्स बहुत मैटर करते हैं। एक नंबर से भी आपका कई बार नेट का एग्ज़ाम रह जाता है। अब हम स्टार्ट करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Binary to Decimal में कन्वर्ट कैसे, Binary नंबर को Decimal नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो इसको समझने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Binary और Decimal का मतलब क्या है। Binary का मतलब होता है, Binary में सिर्फ दो नंबर आते हैं, या तो आता है वन या फिर ज़ीरो। Binary संख्याएं ही वो होती हैं जिसमें सिर्फ दो नंबर्स का यूज़ होता है, या तो वन हो सकता है या ज़ीरो। अब ये इस तरह से हो सकता है वन वन ज़ीरो ज़ीरो वन या फिर ज़ीरो वन वन, इस तरह से कैसे भी हो सकता है। और इन नंबर्स के अगर बेस में टू लिखा हुआ है, इसका मतलब है ये Binary संख्या है, जैसे कि ये है, ठीक है। लेकिन Decimal का क्या मतलब होता है? Decimal का मतलब होता है कि अगर कोई संख्या है और उसके बेस में टेन लिखा हुआ है, जैसे कि ये है संख्या सिक्सटीन और इसके बेस में क्या लिखा हुआ है टेन, इस तरह से अगर कोई संख्या लिखी हुई है तो उसका मतलब होता है Decimal. तो ये आपने समझा कि Binary और Decimal के बीच फ़र्क क्या होता है। अब हम देखते हैं कि Binary नंबर को Decimal नंबर में कन्वर्ट कैसे करते हैं।
इसको जानने से पहले आपको कुछ चीज़ों को पता होना चाहिए। इसको हम फॉर्मूला भी कह सकते हैं या कैसे भी आप इसको ले सकते हो। जैसे कि ये है टू की पावर ज़ीरो, ठीक है, यहाँ से ज़ीरो से हम शुरुआत कर रहे हैं। टू की पावर ज़ीरो से आपको शुरुआत करनी है, फिर टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर। एक तो है इसका तरीका ये। अब टू की पावर ज़ीरो जो होता है उसका क्या मतलब होता है, अभी इस ये मैं क्यों बता रही हूँ ये अभी आपको पता चल जाएगा, ठीक है, आसानी से, बस अभी आप सुनते रहिए। टू की पावर ज़ीरो का क्या मतलब होता है, वन। किसी भी संख्या के ऊपर अगर ज़ीरो की पावर है तो उसको हम वन कहते हैं, ठीक है। और टू की पावर वन का क्या मतलब हुआ, टू। टू की पावर टू का क्या मतलब हुआ, फोर। टू की पावर थ्री का क्या मतलब हुआ, एट। एंड टू की पावर फोर का क्या मतलब हुआ, सिक्सटीन एंड सो ऑन, है ना। या तो आप इस तरीके से पावर की तरीके से याद रख सकते हो, या इसका दूसरा तरीका है वन, वन से स्टार्ट कीजिए आप। वन, वन का डबल क्या होगा, टू, टू का डबल क्या होगा, फोर, फोर का डबल क्या होगा, एट, एट का डबल सिक्सटीन, और सिक्सटीन का double thirty two and thirty two का डबल सिक्सटी फोर, ऐसे ही आगे बढ़ता चला जाता है, ठीक है। अभी आपको पता चलेगा अभी ये मैं क्यों समझा रही हूँ। वन से आपको शुरू करना है और उसके बाद जो भी संख्या आती जाए उसका डबल करते जाना है। जैसे वन का डबल टू, टू का डबल फोर, ये याद हो गया। अब हमारा ये क्वेश्चन है कि जो हमारी Binary संख्या है ये वाली one zero one one zero zero one one, ये Binary संख्या है, इसको हमें Decimal में कन्वर्ट करना है कि इस Binary संख्या का Decimal क्या होगा, Decimal नंबर क्या होगा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कैसे करते हैं ये देखते हैं। अब हम फॉर्मूला आपने देख लिया, समझ लिया। क्वेश्चन हमारा आपके सामने है कि one one zero zero one one जो हमारी Binary संख्या है उसको Decimal में कन्वर्ट कैसे करना है। ये सब जो लिखा हुआ है ये नहीं देखना है आपको, बस जो मैं बता रही हूँ उसको अच्छे से सुनना है। सबसे पहले आप क्या कीजिए, ये जो Binary नंबर दिया हुआ है इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। एग्जाम देते वक्त पेपर पे जो भी Binary नंबर लिखा हुआ है उसको आप लिख लीजिए। लिखने के बाद जो हमने ये अभी पढ़ा था वन, वन का डबल टू, टू का डबल फोर, इसको आप लिखना शुरू कीजिए राइट हैंड साइड से। ये देखिए ये लिखा है ना हमने वन, वन का double two, then four, eight, sixteen and thirty two, जो भी संख्या है उसके ऊपर लिखते जाइए। ये कर लिया। इसके बाद क्या करना है, सेकंड स्टेप क्या होगा, जो ज़ीरो वाली संख्याएं हैं उसको काटते जाइए, उसको बिल्कुल काट देना है, उसको हमें देखना ही नहीं है, ज़ीरो वाला पूरा काट दीजिए। उसके बाद क्या करना है, ये जो है हमारे जो बाकी ऊपर की संख्याएं बची हैं जैसे thirty two, sixteen, two and one, इन सबको क्या करना है add. Thirty two, sixteen, two and one, इनको ऐड करने के बाद क्या आया हमारा फिफ्टी वन, और यही हमारा क्या होगा आंसर। इसके बेस में टेन लिख दो, यही हो गया हमारा आंसर। वहाँ पे टेन नहीं भी लिखा हुआ होगा ना, खाली फिफ्टी वन भी लिखा हुआ है, तो आपको पता चल जाएगा कि ये ही हमारा राइट आंसर है। I hope आपको समझ आया होगा। बस आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है। क्या करना है आपको, जो भी नंबर दिया हुआ है, अगर आप आर्ट साइड से हो या साइंस साइड से हो, आप सभी लोगों की समझ में ये आ जाएगा। जो भी नंबर दिया हुआ है वो उठाइए, उसको लिख लीजिए अपनी कॉपी शीट पर, जो शीट दी जाएगी आपको। उसके बाद वन से शुरू कीजिए, वन फिर वन का double two, then four, eight, sixteen, thirty two. उसके बाद ज़ीरो वाला जो है ये काट दीजिए और ऊपर की जितनी भी संख्याएं बची उनको प्लस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। बस इतना आपको करना है और आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। हो गया ना, एकदम चुटकियों में आंसर आ गया आपका। अब आगे देखते हैं हम कि Decimal को Binary में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये पहले वाले से भी आसान है, उसमें तो आपको याद रखना पड़ेगा, डबल करना पड़ेगा, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। इसमें तो आपको क्या करना है, जैसे ये Decimal नंबर हमारा दिया हुआ है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हमारे Decimal नंबर है, इसका हमें Binary बताना है कि इसका Binary क्या होगा, ट्वेंटी फोर Decimal का Binary इक्विवेलेंट क्या होगा। पूछा हुआ क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का आपको सिर्फ एलसीएम ले लेना है। एलसीएम लेना तो आप सभी को आता होगा, बचपन में सिखाते हैं, छोटी क्लासेस में भी हमें सिखाया जाता है सभी को। एलसीएम में क्या होता है, सिर्फ डिवाइड करना होता है, जैसे डिवाइड वाले हमारे क्वेश्चंस होते हैं ना, उसी तरीके से। तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर का हमें एलसीएम लेना है, तो हमने एलसीएम कैसे लिया, टू से, क्योंकि हमें Binary में कन्वर्ट करना है तो यहाँ टू से ही लेना है हमें, ये टू से, टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर कितना बचा हमारा ज़ीरो। उसके बाद then to six ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर कितना बचा ज़ीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स, रिमाइंडर ज़ीरो, फिर टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर कितना बचा वन। इतना कर लिया। जब वन आ जाए ये वहीं पर स्टॉप हो जाना है, वहीं पर रुक जाना है जब वन आ जाए तो। उसके बाद क्या करना है, इस वन को उठा के आप यहाँ पर मान लीजिए। अब आंसर का क्या तरीका होता है, आंसर हमें एक तो इससे कोई मतलब नहीं है एलसीएम से, यहाँ पर ट्वेल्व आ रहा है, सिक्स आ रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है। हमारा जो मेन मकसद होता है, हमारा जो मतलब होता है वो इससे होता है, रिमाइंडर से। यही हमारा आंसर होता है, इसमें हमारा आंसर छुपा हुआ होता है। करना क्या है आंसर के लिए, बस इसको नीचे से ऊपर की तरफ चलना है, उल्टा उल्टा आपको चलना है। जैसे कि वन है ना, तो वन वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, नीचे से ऊपर की तरफ चलना है, वही आपका आंसर होगा। जैसे इसका आंसर क्या होगा, वन वन और ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये होगा हमारा आंसर। किसका, ट्वेंटी फोर Decimal का Binary इक्विवेलेंट जो होगा वो होगा वन वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। आपको चार ऑप्शन दिए हुए होंगे मिलते जुलते, आपको इस तरह से अपने रफ शीट पर इसको सॉल्व करना है, एलसीएम निकालना है बस। और एलसीएम निकालने के बाद जो भी रिमाइंडर बच रहा है उसको लिखते जाइए साइड में, और फिर नीचे से ऊपर की तरफ चलते हुए आपको आंसर लिख देना है। बस सबसे लास्ट में जो वन आएगा उसको यहीं इसी के नीचे लिख देना, क्योंकि इसको भी हमें मानना है, इसको साथ लेके ही आंसर आएगा, वरना गलत हो जाएगा। अगर आपने सिर्फ ये वाले रिमाइंडर लिख दिए ना तो गलत हो जाएगा, इस वन को भी आपको लाना है यहाँ पर, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा। तो ये हमारा हुआ Binary to Decimal to Binary किस तरह से कन्वर्ट करते हैं। मैं आपको होमवर्क क्वेश्चंस भी दूंगी, और अब हम देखते हैं, ये दिसंबर 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। बाकी भी बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन अगर आपको अगर बेस पता है, आपको जो है नॉलेज है कॉन्सेप्ट की, तो आप किसी भी तरह का क्वेश्चन आ जाए आप सॉल्व कर लोगे। ये क्वेश्चन है binary equivalent of decimal number 35 is. अब जो हमने तरीका पीछे यूज़ किया था वही तरीका यहाँ पर यूज़ करना है। यहाँ पर हमें Decimal नंबर दिया हुआ है 35, उसका हमें क्या बताना है, Binary इक्विवेलेंट बताना है। क्या करेंगे अब हम, वही अपना तरीका 35 लिख लेंगे। 35 लिखने के बाद इसका हम निकालेंगे एलसीएम। एलसीएम कैसे निकालेंगे, 2 से, टू वन ज़ा टू एंड टू सेवन ज़ा फोर्टीन। उसके बाद यहाँ पर रिमाइंडर कितना बचा, 1। उसके बाद हम देखेंगे टू एट ज़ा सिक्सटीन, यहाँ रिमाइंडर कितना बचा, 1। उसके बाद टू फोर ज़ा एट, रिमाइंडर कितना बचा, 0। उसके बाद टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर कितना बचा हमारा, 0। Then to one ज़ा टू, रिमाइंडर कितना बचा, 0। किस तरह से चलना है, नीचे से ऊपर की तरफ उल्टा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, 1 0 0 0 1 1। ये हो जाएगा हमारा Decimal नंबर 35 का Binary इक्विवेलेंट। अब ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में कहाँ पर लिखा हुआ है ये, फर्स्ट ऑप्शन, इसलिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, right answer will be 1 0 0 1 1, जो कि हमारा है option number A. Option number A will be the correct answer. अब समझ में तो आ गया होगा आपके सब। अब मैं आपको होमवर्क क्वेश्चन देती हूँ। होमवर्क क्वेश्चन इसलिए दे रही हूँ कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको समझ आई है, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। कोई चीज़ हम पढ़ लेते हैं और फिर हम उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, वो याद नहीं रहती है। अगर आप उस चीज़ को समझने के बाद अगर आप उसको लिखते हो, नोट करते हो, वो हमेशा आपको याद रहती है। तो आप सभी लोग जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आया है तो आप इन तीनों क्वेश्चन का आंसर मुझे दोगे कमेंट बॉक्स के अंदर, क्योंकि बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, एकदम हो जाएगा। तो आपको क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, which one of the following represents the binary equivalent of the decimal number 25। 25 जो हमारा Decimal नंबर है उसका आपको Binary इक्विवेलेंट बताना है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, Decimal number of 110101, ये जो हमारा Binary नंबर है इसका Decimal नंबर बताना है। और थर्ड क्वेश्चन भी हमारा क्या है, Decimal नंबर बताना है आपको 101011 का। ये तीन क्वेश्चन का, तीनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझमें, मुझे कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है, अगर आपको समझ आया है अच्छे से तो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। आपके सब्सक्राइब करने से मुझे पता चलेगा कि मैं जो काम कर रही हूँ वो आपको समझ आ रहा है, जो मेरा समझाने का तरीका है वो आपको ठीक लग रहा है, आपको अंडरस्टैंड हो रही हैं चीज़ें, ठीक है। इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्द ही एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.